Hello friends, welcome to medicine for time. आज बात करते हैं instakit लेने का तरीका। किट कोई सी भी कंपनी की हो, तरीका इनका सबका एक ही होगा, जो हम आगे वीडियो में बताएंगे। साथ ही ये बताएंगे कि क्या कीमत है, कितने दिन तक ये काम करेगी और क्या साइड इफ़ेक्ट्स है, जानेंगे सभी के बारे में। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe कर दे, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, ताकि जब भी कोई न्यू वीडियो आए तो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बात करते हैं instakit के बारे में। ये प्रिस्क्राइब मेडिसिन है, डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाने वाली दवाई है। इसकी कंपनी की बात करें, ये मैकलोड कंपनी की आती है, जो कि काफ़ी मशहूर कंपनी है। बात करें अगर इसकी कीमत की तो वो होती है चार सौ चौबीस रुपये। थोड़े बहुत डिस्काउंट में मिल जाती है, वो अलग बात है। ये कॉम्बी पैक मेडिसिन है, इसमें दो कंपोजिशन होती है, मिफेप्रिस्टोन टू हंड्रेड एम जी और मिसोप्रोस्टोल टू हंड्रेड एम जी। और भी दूसरे ब्रांड नेम से आती है, जैसे unwanted kit, Gestarest kit, mifigest kit, अलग अलग कंपनियों में आती है, तो इनका काम सबका एक ही होगा। तो जो इजीली अवेलेबल हो जाए वही यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं instakit के यूजेस की। जैसे कि ये एक abortion kit होती है। अबॉर्शन दो तरीके से होता है, एक टैबलेट के द्वारा, दूसरा सर्जिकल अबॉर्शन। तो उसमें अगर प्रेगनेंसी तिरसठ दिन से कम होती है तो ये टैबलेट से ही कर सकते हैं। अगर किसी को तिरसठ दिन से ज़्यादा होती है तो उस कंडीशन में आपको सर्जिकल अबॉर्शन ही कराना होता है, जो गायनो डॉक्टर करती है। और तिरसठ दिन से ज़्यादा बीत जाने के बाद आपको टैबलेट के भरोसे भी नहीं रहना कि इस किट से हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा दिन हो जाने के बाद अगर आप टैबलेट लेते हैं तो आधा अधूरा अबॉर्शन ही होगा, कंप्लीट नहीं होगा। तो तब भी आपको डॉक्टर के पास जाना ही होगा। तो रिस्क नहीं लेना, तिरसठ दिन से ज़्यादा टाइम मत लेना। तो इसको यूज़ जब करते हैं, जैसे कुछ महिलाएं होती हैं जिनका या तो कोई बेबी ख़राब हो जाता है या वो भी इसके लिए तैयार नहीं है, किसी को अभी बेबी नहीं चाहिए, तो उस कंडीशन में इसे टैबलेट के ज़रिए अबॉर्शन करना पड़ता है। और तिरसठ दिन ये तब से लगाए जाते हैं जब आपको लास्ट टाइम डेट आई थी, यानी कि आखिरी बार जब आपकी डेट आई थी। कुछ लोग होते हैं वो जिस दिन रिलेशन में आते हैं तब से लगाते हैं, तो ऐसे नहीं काउंट होता। बात करते हैं इसे कैसे लेना है। ये फाइव टैबलेट का स्ट्रिप होता है, इसमें एक सिंगल टैबलेट होती है जो कि वो अकेली होती है, उसको अकेली ही खानी पड़ती है। और आपको कोई भी एक टाइम रख लेना है, जैसे आपने सुबह आठ बजे खाई तो आपको अगले ही दिन पूरे चौबीस घंटे बाद सुबह आठ बजे ही दूसरी खुराक खानी है।
तो दूसरी खुराक में दो गोली एक साथ खाएंगे। फिर ऐसे ही आपको तीसरे दिन पूरे चौबीस घंटे बाद सुबह आठ बजे ही दो गोली वो भी एक साथ ही खाएंगे। आप अपनी तरफ से भी कोई एक टाइम रख लो, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, बस फ़र्क पूरे चौबीस घंटे का ही करना है ताकि अच्छे से काम कर जाए। और इसे खाली पेट लेना चाहिए या खाना खाने के कम से कम दो घंटे बाद, ताकि खाना पूरी तरह हजम हो जाए। और एक बात आपको ऐसा नहीं करना है कि एक या दो खुराक खाकर आपको लगे ब्लीडिंग तो स्टार्ट हो गई और बाकी की खुराक आप रोक दो, उसे छोड़ दो। आपको पूरी कंप्लीट ही करनी है, वरना कुछ पीस अंदर रह सकते हैं, फिर आपको कहीं सर्जिकल अबॉर्शन ना कराने की ज़रूरत पड़ जाए। तो दवाई पूरी करने के बाद आपको चौबीस घंटे के अंदर ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है, या उसे थोड़ा बहुत टाइम भी ज़्यादा हो सकता है, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। इसको लेने के बाद पेट में दर्द होगा, ब्लीडिंग स्टार्ट होगी, घबराना नहीं है, ये नॉर्मल है। हाँ, अगर वो ब्लीडिंग आपको चौदह दिन से ज़्यादा चल रही है तो फिर ऐसे में आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ सकती है। वैसे तो इसको डॉक्टर की सलाह से ही, डॉक्टर की देखरेख में ही यूज़ करना चाहिए ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। जानते हैं कंफर्म कैसे करना है। आपको किट लेने के बाद प्रेगनेंसी है या नहीं है तो वो आपको चौदह दिन के बाद देखना है। जैसे कि आपने एक तारीख में किट ली तो आपको चौदह तारीख को एक पेल्विक अल्ट्रासाउंड कराना है, या जो अल्ट्रासाउंड नहीं करा सकते तो वो इक्कीस दिन के बाद एक प्रेगनेंसी टेस्ट किट से टेस्ट करके देख सकते हैं। और इक्कीस दिन से पहले टेस्ट करके नहीं देखना है, वरना वो पॉजिटिव ही बताएगा। आपको फिर टेंशन होगी कि किट लेने के बाद भी पॉजिटिव है, तो वो ऐसा होता है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, लेकिन आपको इक्कीस दिन के बाद ही टेस्ट करके देखना है। बात करते कैसे काम करती है। मिसोप्रोस्टोल टू हंड्रेड एम जी जो टैबलेट होती है, फर्स्ट टैबलेट, वो बच्चेदानी का मुंह खोल देती है। बाकी जो मिफेप्रिस्टोन टू हंड्रेड एम जी की टैबलेट होती है वो बच्चेदानी में जाकर संकुचन पैदा करती है ताकि बच्चेदानी की दीवार से जो बेबी लगा होता है वो अपनी जगह छोड़ दे और उसे बाहर निकलने में मदद करे। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। इसको लेने के बाद जो आपको नज़र आ सकते हैं, उल्टी का मन होना या जी मिचलाना, ज़्यादा ब्लीडिंग होना, पेट दर्द होना, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट नज़र आ सकते हैं। तो अगर ये साइड इफ़ेक्ट नज़र आए तो अपने डॉक्टर से बताएं। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद।